Hello guys, welcome back to our channel. Guys एक और वीडियो के साथ हम लोग आएँगे। हम लोग चैप्टर चल रहे हैं दैट इज वाटर, बराबर है। आज एक न्यू टॉपिक हम लोग लर्न करेंगे that is called determination of hardness of water, ठीक है। आई होप आपने पिछला वीडियो देखा होगा जहाँ पे व्हाट इज हार्डनेस, ठीक है, what are the types of hardness, everything we have actually studied, correct. तो अभी यहाँ पे वाटर में जो हार्डनेस है, जो भी कैल्शियम या फिर मैग्नीशियम के यू नो सॉल्ट होंगे, सॉल्युबल सॉल्ट होंगे, तो उसके कितना exactly what is actually the the percentage of those salt in the water, that will going to find out over here in today's video, ठीक है। So will going to learn today's determination of hardness of water, ठीक है गाइस। सो शुरू करते हैं that the major topic determination of hardness of water. Hardness of water. देखो बच्चों, इसमें हमें एक्चुअली ये ये पूरा जो लेक्चर है ये ये प्रैक्टिकल बेस ही होगा कि how will going to perform practically और how will going to find out practically the hardness of water. यही एक्चुअली मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ठीक है। Here will going to prepare some solutions also. उसके बाद फिर टाइट्रेशन हम लोग करेंगे। टाइट्रेशन में भी वन टू थ्री थ्री टाइट्रेशंस होंगे वहाँ पे of different reagent actually, so that will see. देखो गाइज, यहाँ पे जो हार्डनेस ऑफ वाटर को जो डिटर्मिनेशन है that is actually identified by और determined by EDTA method, okay. So हम लोग यहाँ पे determination of hardness of water by EDTA method, ठीक है, that is EDTA method. EDTA method यानी ethylene diamine tetra acetic acid. This is one of the compound actually. क्या है उसका स्ट्रक्चर? ये है CH2, ठीक है, CH2, उसको नाइट्रोजन अटैच है, यहाँ पे भी सिंगल बॉन्ड नाइट्रोजन, और फिर यहाँ पे CH3 CH2 COOH group, CH3 का H तो वहां पे अटैच हो गया, तो COH, ये CH2 COOH, यहाँ पे भी नाइट्रोजन को CH2 COOH और ये CH2 COOH, करेक्ट. ये दोनों नाइट्रोजन के ऊपर lone pair of electron. So this is our EDTA actually. ये जो कंपाउंड है EDTA, that is called ethylene diamine tetra acetic acid. This is the structural formula of this EDTA, correct. अब EDTA जनरली uh, नहीं यूज करते, the derivatives of EDTA use करते हैं हम लोग, जहाँ पे you know the sodium salt of EDTA, hmm? Sodium salt of EDTA और you can say disodium salt of EDTA use करेंगे, डाइसोडियम सॉल्ट ऑफ EDTA, ठीक है। किस कैसे होगा disodium salt of EDTA guys? यहाँ पे जो हाइड्रोजन एटम है वो रिप्लेस हो जाएंगे सिर्फ, ठीक है। सो दिस हाइड्रोजन एटम, देखो इसी स्ट्रक्चर में मैं बता रहा हूँ, this hydrogen atom and this one more hydrogen atom, okay, both the hydrogen atom going to replace by Na only. यहाँ पे एक Na आ जाएगा, एक यहाँ पे Na आ जाएगा। So this is called the derivatives of EDTA only, that is called the disodium salt of EDTA. So this Salt of EDTA is actually used over here, ठीक है, ये यूज होगा वहां पे, अंडरस्टूड। EDTA स्ट्रक्चर में ही मैंने सिर्फ वो दो हाइड्रोजन एटम, एक यहाँ का हाइड्रोजन यहाँ का हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दिया सोडियम से, तो वो सोडियम सॉल्ट ऑफ EDTA हो गया, disodium salt of EDTA। So this is actually used over there to determine the hardness of water, ठीक है। चलो प्रोसीजर फटाफट निकल लेते हैं, अ, समझ लेते हैं कि क्या एग्जैक्टली है procedure. So what are the procedure for the EDTA titration. So will go ahead in the next one. चलो guys, so procedure for the EDTA titration. Okay, procedure for EDTA titration. Guys यहाँ पे हमें जो जब टाइट्रेशन स्टार्ट करेंगे हम लोग, टाइट्रेशन यानी गाइस आपने 11th में 12th में पढ़ा ही होगा, जो दो सोल्यूशन, एक को ब्यूरेट में रखते हैं, एक को कोनिकल फ्लास्क में रखते हैं, कुछ इंडिकेटर ऐड करते हैं, फिर हम लोग जो सोल्यूशन रिलीज करते हैं from the burette only, colour change होते हैं, कलर चेंज होने के बाद रीडिंग नोट करते हैं। So that the overall method is a titration only. समझ में आ गया? तो यहाँ पे हमें एक्चुअली देखो 11th 12th में या लोअर क्लास में जनरली आपने पढ़ा होगा, जहाँ पे यू नो टाइट्रेशन में सॉल्यूशंस प्रोवाइड किए जाते हैं, बराबर है। टीचर्स जनरली सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं एंड देन हमें वो सॉल्यूशन यूज करके सिर्फ कॉन्सेंट्रेशन कितना एग्जैक्टली है वो फाइंड आउट करना है। यहाँ पे भी हम लोग वही कॉन्सेंट्रेशन ही फाइंड आउट करेंगे एक्चुअली कि कितना, अ, मिलीग्राम में जो कैल्शियम या फिर मैग्नीशियम सॉल्ट है, अ, पर litre, that only will going to find out actually. But here हमें सोल्यूशन भी प्रिपेयर करना पड़ेगा, तो different solutions we have to prepare first of all, ठीक है। So number of steps will going to follow. Actually पहले स्टेप में चार सोल्यूशन प्रिपेयर करने हैं, देन सेकंड स्टेप में हमें टाइट्रेशन करना है, जहां पे हमें यू नो कह सकते हैं कि द थ्री टाइट्रेशन परफॉर्म करने हैं वहां पे। सो वन बाय वन फटाफट देख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। So step one, the first step, the two major steps are there in the this EDTA titration. The step one that is that solution या फिर प्रिपरेशन ऑफ अ सॉल्यूशन, और we can say the preparation of reagent, okay, that is first step. क्या है? Preparation of a reagent, preparation of reagents, ठीक है। अब हमें प्रिपेयर रिएजेंट प्रिपेयर करने पड़ेंगे, तो डिफरेंट रिएजेंट प्रिपेयर करने हैं, कौन कौन से डिफरेंट रिएजेंट प्रिपेयर करने हैं, पहला तो देख लो, तो first one is the preparation of standard hard water, ठीक है। पहला क्या करना है, preparation of standard hard water, ठीक है, standard hard water, okay, preparation of standard hard water. अब ये स्टैंडर्ड हार्ड वाटर कैसे प्रिपेयर करेंगे, चलो I tell you one thing, किस तरह से प्रिपेयर करेंगे। यहाँ पे हमें कैल्शियम कार्बोनेट मिक्स करना है, ठीक है। Here what we have to do, we have to take the 1 gram of calcium carbonate CaCO3, ये ले लेना है। That calcium carbonate we need to dissolve in minimum quantity of water, dilute HCl, sorry not water, okay, we have to dissolve in, dissolve in, in minimum quantity of quantity of dilute HCl, ठीक है guys, dilute HCl already prepared होगा ऑफ 0.1 नॉर्मल, 0.1 2 नॉर्मल या फिर 0.1 मोलार, 0.2 मोलार। तो डाइल्यूट HCl में हमें ये सॉल्यूशन क्या करना है, 1 gram of calcium carbonate dissolve करना है। डिसॉल्व करने के बाद फिर जो सॉल्यूशन आएगा that we have to take into the, um, into the, uh, this one china dish या फिर से evaporating dish and we need to evaporate this solution, ठीक है। एक बार ये सॉल्यूशन प्रिपेयर हो गया, then solution gets evaporated to dryness, complete dry होते वक्त, अ, तक वो सोल्यूशन को इवोपरेट करना है। समझ में आ गया क्या करना है? 1 ग्राम हमें CaCO3 लेना है, उसको minimum quantity of water, sorry dilute HCl में डिसॉल्व कर लेना, अच्छे से डिसॉल्व हो गया, एक क्लियर सॉल्यूशन मिल गया हमें। वो सॉल्यूशन को हमें इवोपरेटिंग डिश में लेना है, चाइना डिश बोलते हैं उसको, एक छोटी सी एक बाउल आता है एक्चुअली, अ, चीनी, मिट्टी का, चाइना क्ले का, so that is evaporating dish. उसको हमें हीट करना है, ट्राइपॉड स्टैंड में रख देंगे, हीट करेंगे और कंप्लीटली सोल्यूशन को इतना हीट करेंगे कि वो कंप्लीट ड्राई हो जाए, सारा जो वाटर लिक्विड सॉल्वेंट होगा वो इवोपरेट हो जाएगा वहां पे। Okay, and the solution we need to evaporate to dryness. Dry होने के बाद फिर क्या करेंगे हम लोग, हम लोग उसको सब वो सब्सटेंस है जिसमें, उम, जो what ever रेसिड्यू हम लोग कहेंगे, से फॉर एग्जांपल, अ, जो भी कलर होगा, सो व्हाइट कलर होगा, जनरली यहाँ पे व्हाइट कलर का रेसिड्यू मिलेगा, ठीक है। उसको डिसॉल्व करना है डिस्टिल वाटर में and that solution we need to dilute to, uh, this one 1 litre. So residue, whatever residue obtain after the dryness, उसको हमें डिसॉल्व करना है in water, in minimum water and then diluted to 1 liter solution, ठीक है, diluted to 1 liter solution. So इस तरह से standard, uh, high, uh, this one hard water prepare हो जाएगा। किस तरह से क्या करेंगे, 1 ग्राम CaCO3 dissolve कर लेंगे मिनिमम क्वांटिटी ऑफ HCl में, डाइल्यूट HCl में, उस सोल्यूशन को इवेपोरेटिंग डिश में लेके हीट कर लेंगे, कंप्लीट ड्राइनेस, कुछ रेसिड्यू मिलेगा हमें, वो रेसिड्यू को <coughs> हमें डिसॉल्व करना है मिनिमम क्वांटिटी ऑफ वाटर में और वही सोल्यूशन को फिर 1 लीटर तक डाइल्यूट करना है by adding distil water only. ये तो हमारा हो गया स्टैंडर्ड सॉल्यूशन और स्टैंडर्ड हार्ड वाटर, ठीक है, और preparation of standard solution of hard water. Secondly हमें प्रिपेयर करना है EDTA solution, ठीक है। सेकेंडली हमें क्या प्रिपेयर करना है, EDTA solution. तो चलो आगे बढ़ते हैं, EDTA solution क्या है, किस तरह से प्रिपेयर करते हैं EDTA solution. देखो स्टैंडर्ड हार्ड वाटर सॉल्यूशन या फिर हार्ड वाटर हमने प्रिपेयर कर लिया, now will go for EDTA solution. तो EDTA यानी EDTA salt ही लेना पड़ेगा हमें, disodium salt of EDTA we have to take actually. तो यहाँ पे एग्जैक्ट अमाउंट लेनी है, वो है 3.7 ग्राम ऑफ EDTA, ठीक है, 3.7 ग्राम ऑफ EDTA, और उसको मिक्स करना है हमें 0.1 ग्राम ऑफ MgCl2 के साथ। So we have to take 3.7 gram EDTA ठीक है, उसको मिक्स कर दिया zero point, uh, this one, one gram of MgCl2, okay, 0.1 gram of MgCl2, magnesium chloride add करना है। And this mixture we need to dissolve in distilled water and then diluted to this one, diluted to 1 liter solution, diluted to 1 liter, ठीक है। तो ये जो मिक्सचर है, this mixture dissolved in water and then that solution diluted to 1 liter with distilled water, ठीक है, diluted to 1 liter with the distilled water only। समझ में आ गया? EDTA लेना है 3.7 ग्राम, उसमें ऐड करना है 0.1 ग्राम MgCl2, और उसमें ये जो, जो दोनों मिक्सचर मिल गया वो सॉलिड सब्सटेंस का, उसको डिसॉल्व करना है हमें minimum quantity of distilled water में, और उसी सोल्यूशन को फिर हमें डाइल्यूट करना है till 1 litre of a solution. तो चलो ये हमारा एक, एक स्पेसिफिक कॉन्सेंट्रेशन का सोल्यूशन मिल गया, that is our EDTA solution, ठीक है। EDTA solution में ऑलरेडी MgCl2 add कर दिया, हार्डनेस बढ़ गई। ओके देन आगे बढ़ता है, इंडिकेटर भी हमें प्रिपेयर करना पड़ेगा गाइस यहाँ पे। ओके, इंडिकेटर, इंडिकेटर जो कलर चेंज करेगा टाइट्रेशन प्रोसेस में, that also we need to, uh, prepare over here. Indicator जो यूज होगा यहाँ पे guys, that is called EBT indicator, ठीक है, उसको EBT इंडिकेटर बोलते हैं, that is eriochrome black T indicator, ठीक है, eriochrome black T indicator. Okay, तो ये जो रेड वाइन कलर का कुछ इंडिकेटर रहता है एक्चुअली, ये भी हमें प्रिपेयर करना पड़ेगा। यहाँ पे हमें क्या लेना पड़ेगा, 0.5 gram of EBT, 0.5 gram of a compound EBT, that is eriochrome black T compound, बराबर है, and that we need to dissolve in 100 ml of alcohol, ठीक है, हमें यहाँ पे किसमें डिसॉल्व करना है, 100 ml of alcohol में, 100 dissolve in 100 ml alcohol, ठीक है, गाइस ये ऑर्गेनिक कंपाउंड है तो अल्कोहल में डिसॉल्व होगा। This is all about our indicator, ये हमारा इंडिकेटर बन गया। एक और चीज हमें प्रिपेयर करनी है, दैट इज बफर सॉल्यूशन, ठीक है, दूसरी चीज प्रिपेयर करनी है दैट इज बफर सॉल्यूशन। देखो बफर सॉल्यूशन ऐसा सॉल्यूशन होता है which do not allow the change in pH, ठीक है, buffer solution that also we have to prepare. Okay, तो बफर सॉल्यूशन कैसे प्रिपेयर करेंगे? बफर सॉल्यूशन दो टाइप, तीन टाइप के होते हैं actually, acidic buffer, basic buffer and neutral buffer. Buffer solution is a mixture of a weak electrolyte and salt with strong electrolyte, ठीक है, weak electrolyte and salt with strong electrolyte. यहाँ पे हमें बेसिक बफर सॉल्यूशन ही यूज करेंगे, जहां पे हम लोग NH4Cl लेंगे, उसमें Na अमोनिया सोल्यूशन ऐड कर देंगे। NH4Cl कितना लेंगे, 67.5 ग्राम, ठीक है, कितनी क्वांटिटी है, 67.5 gram. See I write over here 67.5 gram of NH4Cl, that is called ammonium carbonate, वो लेना है, सॉलिड मटेरियल होगा, ammonium carbonate is solid in nature at room temperature, and that we need to dissolve in 570 ml of ammonia solution. Okay, dissolve in 570 ml of concentrated ammonia solution, concentrated ammonia solution, okay, concentrated ammonia solution, और वही सॉल्यूशन को फिर डिसॉल्व करना है, देन डाइल्यूटेड टू 1 लीटर, ठीक है। हाँ, सब में वहाँ पे भी 1 लीटर डाइल्यूट करना है, यहाँ पे भी 1 लीटर में डाइल्यूट करना है हमें। अंडरस्टूड? किस तरह से, अ, बफर सॉल्यूशन बनाएँगे? बफर सॉल्यूशन एक्चुअली यहाँ पे स्पेसिफिक पीएच है, buffer solution having a pH of 10, ठीक है, पीएच एग्जैक्टली 10 वाला हमें बफर सॉल्यूशन बनाना है, ठीक है, पीएच ऑफ 10 ओनली। सो देखो गाइस, सॉल्यूशन कौन कौन से प्रिपेयर करना है, देखो प्रोसीजर फॉर द TITRATION, हमें प्रिपरेशन ऑफ रिएजेंट करना है। पहले hard water, hard water prepare कर लिया, उसके बाद फिर हमें चले जाना है EDTA solution, EDTA solution prepare हो गया, देन इंडिकेटर भी प्रिपेयर करना है एंड देन बफर सॉल्यूशन भी प्रिपेयर करना है। तो ये चार solution, standard hard water, then EDTA solution, then buffer solution and then, uh, this one EBT indicator, ठीक है, चारों के चारों सॉल्यूशन हो गए। Now will go for the TITRATION। तो दूसरी स्टेप, ये जो स्टेप फर्स्ट थी एक्चुअली, ये preparation of reagent, that is step first. अभी हम लोग जंप करेंगे into the second step, okay, that is next step. Hmm? Okay, so step 2, that is titration. Step 2 is the titration. Okay, चलो तो TITRATION किस तरह से होगा, यहाँ पे भी एक्चुअली तीन डिफरेंट, uh, वे में टाइट्रेट करना है हमें, TITRATION परफॉर्म करना है। एक तो स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ EDTA solution है, ओके, सेकंड है estimation of total hardness and third one estimation of permanent hardness, ठीक है, तीन वे से करना है। क्या है? Standardization of EDTA solution, estimation of total hardness, estimation of permanent hardness. तो वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। The first one, the standardization of EDTA solution से शुरुआत करते हैं, स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ EDTA solution, ठीक है, standardization of EDTA solution, standardization of EDTA solution. Okay, करना क्या है उसमें, यहाँ पे हमें 50 ml of hard water लेना है, हम्म? The standard hard water, 50 ml of standard hard water, okay, in a conical flask. चलो लिख लेते हैं यहाँ पे 50 ml standard hard water, जो कि हमने ऑलरेडी प्रिपेयर किया है, hard water in conical flask, बराबर है, कोनिकल फ्लास्क में ले लिया हमने 50 ml of standard hard water. अब उसमें हमें यू नो ऐड करना है 4 to 5 drops of EBT indicator, ठीक है, 4 to 5 drops of EBT indicator plus, I will write over here, plus 4 to 5 drops EBT indicator, correct. 4 to 5 drops of EBT indicator डाल दिया हमने, ओके। और एक बार वो सॉल्यूशन कितना, 50 ml of standard hard water, जिसमें you know 4 to 5 drops of EBT indicator, और उसमें हमें 10 to 15 ml of pH भी ऐड करना है, plus 10 to 15 ml of buffer solution, okay, जो कि पीएच चेंज करने नहीं देगा। बफर सॉल्यूशन कौन सा, जो हमने पीएच 10 का बनाया है वो। तो ये मिक्सचर रेडी कर देना। क्या है कोनिकल फ्लास्क में 50 ml standard hard water, उसमें हम लोग ऐड करेंगे 4 to 5 drops of indicator and 10 to 15 ml of buffer solution, या फिर पहले बफर सॉल्यूशन ऐड कर दो, उसके बाद इंडिकेटर ऐड करो। ये हो गया the whole solution. Okay, this solution you will going to titrate, solution titrated against EDTA solution, ठीक है, solution titrated against the EDTA solution only, correct. कब तक टाइट्रेशन करेंगे, जब तक wine red colour deep blue में चेंज नहीं होता, ठीक है। क्या है, wine red colour changes to deep blue colour, correct, deep blue colour, ये तो end point of the titration है, correct. So 50 ml standard hard water, 4 to 5 drops of indicator EBT, 10 to 15 ml of this, uh, pH solution, uh, buffer solution sorry, of pH 10. We need to make, uh, titrate against the EDTA solution over there, ठीक है, EDTA standard EDTA solution जो हमने बनाया है that we need to, uh, take over there, ठीक है। Then titrate करना है till the color change from wine red to, uh, this one, क्या, uh, deep blue color, okay. Whatever the, the volume will be coming, ठीक है, वो होगा हमारा volume of EDTA, that will be our V1। ये इंपॉर्टेंट है गाइस, वॉल्यूम ऑफ जो EDTA या फिर स्टैंडर्ड EDTA हमें जो लगेगा that will be V1 ml, correct. ये V1 ml हमें आइडेंटिफाई करना है यहाँ पे, correct. This one the V1 we need to identify. चलो ये हमें यहाँ पे मेजर करना है क्योंकि V1, V2, V3 ऐसे तीन वॉल्यूम हम लोग फाइंड करने हैं, तीन टाइट्रेशन हम लोग एक्चुअली करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया the standardization of EDTA solution will be getting here the, the volume of EDTA that is V1, ठीक है। चलो ये तो खत्म हो गया। Now will go for the other one, that is the second step. Okay, the second step is the estimation of a total hardness. Hmm? Estimation of total hardness. Estimation of total hardness. यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, V2 second volume of EDTA find करेंगे। यहाँ पे हमें लेना है 50 ml of a hard water, ठीक है। First of all we have to take 50 ml hard water, okay, hard water ले लिया 50 ml, उसमें हमें क्या करना है, that we need to titrate against the EDTA solution only, ठीक है। Hard water titrated against EDTA solution, that is standard EDTA solution, correct. यहाँ पे भी titration सेम इंडिकेटर सेम जो प्रीवियस प्रोसीजर यूज की, this one, um, buffer solution add कर लो, इंडिकेटर ऐड कर लो, ठीक है। यहाँ पे solution will change to this one wine red to deep blue. अब तक हमें वो टाइट्रेट करना है। Here will be getting the volume of EDTA, जो भी ब्यूरेट रीडिंग होगा हमारा, that is volume of EDTA, ये होगा वी टू एम एल, ठीक है गाइस। तो ये हमें वी टू एम एल मिल गया, अंडरस्टूड। ये वाला वी टू एम एल, पहले हमने वी वन एम एल फाइंड किया यहाँ पे, okay, standardization, then temporary hardness, then हम लोग फाइनल करेंगे एस्टिमेशन ऑफ परमानेंट हार्डनेस, ठीक है। Finally the estimation of permanent hardness, C estimation of permanent hardness या परमानेंट हार्डनेस। गाइस इसमें क्या होगा, again we have to titrate the solution with the EDTA, correct. यहाँ पे हम लोग लेंगे 50 ml of hard water, okay, 50 ml standard hard water. अब इस हार्ड वाटर को हमें बॉइल करना है, okay, boil till 10 to 15 minutes, okay, 10 to 15 minute तक हमें इसको बॉइल करना है। बॉइल करने के बाद एक बार बॉइल हो गया, उसको फिर हम लोगों को फिल्टर करना है, okay, we need to filter. चलो फिल्टर हो गया, फिर हमें उसको डाइल्यूट करना है, uh, with the distil water, okay, to make the overall volume will be 50। देखो 50 एम एल हार्ड वाटर हमें बॉइल करना है टिल 15, 10 टू 15 एम एल, कुछ तो वाटर इवोपरेट हो जाएगा, ठीक है। वो सोल्यूशन को फिल्टर करेंगे, फिल्टर करने के बाद diluted, filter and then diluted with distil water to make the volume 50 ml, ठीक है। वापस से डाइल्यूट करना है to make the volume 50 ml, और उसके बाद फिर that whole solution, solution titrated against EDTA solution, correct. वापस से टाइट्रेशन करना है अगेंस्ट द EDTA solution. इस बार जो वॉल्यूम ऑफ EDTA होगा that will be V3, V3, correct. हमें V1 मिल गया, V2, and यहाँ पे हमें मिल जाएगा V3 ml, correct, this is our V3 ml। अब यही V1, V2 and V3 से हम लोग फाइंड आउट करेंगे the temporary hardness of the water, ठीक है। सो फटाफट लिख लेता हूँ formula, how to find out the temporary hardness, the difference between permanent hardness and temporary hardness, ये कैलकुलेट करने के बाद will be getting the temporary hardness. So, so the formula of temporary hardness, see here, is equal to total hardness minus permanent hardness, ठीक है, total hardness minus permanent hardness. Okay, अब टोटल हार्डनेस कैसे फाइंड करेंगे guys? We have that volume क्या है, V2 upon V1 into 1000 minus the other one that is permanent hardness V3 upon V1 into 1000, ठीक है। इन दोनों का जो अगर डिफरेंस ले लेता है will be getting simply the उसको फाइनल अगर फॉर्मूला लिख दे तो 1000 upon V1 into V2 minus V3, ठीक है, into V2 minus V3, this one, uh, mg per litre only. So this is the formula. V1 ले लिया हमने, फाइंड आउट कर लिया, V2 फाइंड कर लिया, V3 फाइंड आउट कर लिया, तो इन दोनों का डिफरेंस इंटू 1000, ठीक है, that will give you the temporary hardness to the water. Understood? So this way we can estimate the hardness of water with the help of EDTA method. समझ में आ गया hardness of water with EDTA method. Guys, video को अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट वीडियो तक बाय बाय एंड टेक केयर।